असलाम आलेकुम आप लोग पैसे हैं मैं उम्मीद करते हूं कि आप लोग हर्यास होंगे आज मैं बना रहे हूं पानी पूरी मैं शोले बनाने के लिए यह मटर ली हूं मैं इसको अच्छी तरह से धो ली हूं और मैं इसे अब यह कूकर में एट करूंगी मैं इसमें नमक डाल रहे हूं मैं इसमें हाप टीस्पून हल्दी डाल रहे हूं कि इसमें गिलास वानी डाल दीओ अब मैं इसे पहक कर दोंगी मैं चूला को जालू कर दीओ और जाए हूं पानी पूरी पानी बनाने के लिए मैं ये एक मुठी धनिया ली हूँ एक मुठी पोदीना ली हूँ दस से बारा हरी मिर्ची ली हूँ एक निम्बू है एक तुक्ली अद्रक है ये दो चमच भूना हुए जीरा है उसका पौडर बना ली हूँ दो चमच इमली का पेष्ट है एक चमच काला नमक है एक चमच वाइट नमक अब मैं इसको मिक्सी जार में कि इसको अच्छी तरह देखो पीस लूँगी तो कि अ इसको मैं यह बाउल ली हूँ नहीं यह पोदीना दनिया अद्रक मिर्ची का पेष्ट बना लिएं अब में इसमें दो चमच इमले का पेष्ट डाल भी हूँ भूना हुआ जीरा है दो चमच काला नमक वाइट नमक है अब मैं इसमें निबू नहीं चोड़ रहे हूँ कर दो चमच बना लच्ता है अब लाई राल इसमें अब मैं लाई कर रखे राल नहीं अब लाई को लाई आप लाई नहीं और ररी है अब लाई नहीं है यह पानी हमारा रेडी हो गया है पानी पूरी का पानी रेडी हो गया है यह छोला भी रेडी हो गया है अब इसमें मैं डालूंगी मैं हाफ टी स्पून कोटे लाल मिर्ची डाल रहे हैं हाफ टी स्पून जीरा डाल रहे हैं अब मैं इसको मिक्स करों रहे हूँ मैं जीरा डाल रहे हैं कोटे वी लाल मिर्ची डाल रहे हैं हाफ अब जीरा अब जाए हैं इसमें सैलेड आइट कर रहे हूं इस अब दनिया डाल लें पत्ता गोवें इसमें आड़ा रहे हैं इस अब जाए हैं यह चोला मरे रेडी हो गया यह पानी रेडी हो गया यह पूरी है इसको बनाएं बनार बनारस इस टाइल में आप लोग एक बार ट्राइं करें हमारी वीडियो को लाइक करना शेयर करना सब्स्राइब करना अल्ला हापी इस दूआ में याद रखना अरे याँ